मित्रों और विद्ध्यार्तियों हम आपके लिए एक टैस्ट लाए हैं और इसमें दस परसन हैं नमबर एक भारती अस्थल पर गड़े खोदने के साक्षे निमली खित में से किस पराचीन सभ्यता में पाए गए हैं अगला परसन परसन नमबर दो निमलिखित में से कौन सा पराचीन भारत के उपकरन परंपरा से नहीं जुड़ा है ए मौस्टेरियन बी एस्चूलियन सी ओल्डोवान डी ग्रेशियान इसका उत्तर डी है ग्रेशियान लंबर तीन परसन तामर पासान काल में वरत्ताकार गरत गरहों की प्राच्ती निमलिखित किस अस्तल से हुई है ए नवादा टोली बी आहाड सी हडपा डी इनाम गाओ इसमें उत्तर डी है इनाम गाओ परसन नमबर चार भारत में निमलिखित में किस नवपासनिक अस्तल को सरवपर्थम सूचित क्या गया भारत में निमलिखित में किस नवपासनिक अस्तल को सरवपर्थम सूचित क्या गया ए कोल्डी हवा बी चिरांद सी गुफ कराल डी लिंग सुगूर इसमें उत्तर डी है लिंग सुगूर पर्शन नमबर पांच हड़ी की मार्त देवी मूर्ती प्राप्त हुई है हड़ी की मार्त देवी मूर्ती प्राप्त हुई है A. विंध्या घाटी के निम्न पूरुपासान काल से B. सोन घाटी के मध्या पूरुपासान काल से C. बागवर के मध्या पासान काल से D. विंध्या घाटी के उच पूरुपासान काल से इसमें उत्तर डी है विंधिय घाटी के उच पूरुपासान काल से परसन नमबर छै बूचड़ खाना छेत्र का साक्षिय प्राप्त हुआ है ए महादहा से बी चोपनी मंडो से सी दमदमा से डी सराइ नहर राए से इसमें उत्तर ए है महादहा से परसन नमबर साथ तोबा जवाला मुखी राख सरपर्थम प्राप्त हुई है ए नर्मदा घाटी से बी महानदी घाटी से सी सोन घाटी से और डी यमना घाटी से इसमें उत्तर सी सोन घाटी से परसन नमबर आठ गंगा घाटी की नरहन संस्करती संबंदित है गंगा घाटी की नरहन संस्करती संबंदित है ए मध्या पासनिक से बी नव पासनिक से सी तामर पासनिक से और डी प्रारंबिक ए प्रारंबिक एतिहासिक से इसमें आपका उत्तर इसका उत्तर सी है तामर पासनिक से परसन नमबर नो अधो लिखित संसकरतियों में कोन पासान युगीन संसकरती नहीं है अधो लिखित संसकरतियों में कोन पासान युगीन संसकरती नहीं है इसका उत्तर बी है सोथी संसकरती लंबर दस महा पासान संसकरती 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 नहीं है ए तामबे से बी कांसिय से सी पीतल से डी लोहा से इसमें उत्तर डी है लोहा से एक बार और सुनिए अब के मैं फिर दुबारे बताना चाहता हूँ महा पासान संसकरती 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 नहीं है ए तामबे से बी कांसिय से सी पीतल से डी लोहा से इसका उत्तर डी लोहा से